आ, प्यारे स्टूडेंट्स, जय हिंद। और जैसा कि मैंने आप सभी को कहा था कि 16 तारीख को मैं आपसे मुखातिब होऊंगा, आपसे मिलूंगा और आपको सेना भर्ती परीक्षा से रिलेटेड जितनी भी बातें हैं जो आपको मुझे बतानी है और आपको आगाह करना है, वो मैं जरूर आपको बताऊंगा। और इसके पीछे जो बैकग्राउंड है, पंद्रह तारीख को मेरी मीटिंग थी, एक हम इसको एक अनऑफिशियल मीटिंग कह सकते हैं, एक सीनियर अधिकारी के साथ जो कि इन चीज़ों में डील करते हैं, और उनसे जो मेरी बातचीत हुई उसी के हवाले से मैं आपको कुछ एक बातें कहना चाह रहा हूं। और यहां पर जब आप ये सारी बातें सुने जाने तो एक बात तो ख्याल रखें कि मैं अपना फर्ज इस बात को लेकर निभा रहा हूं कि आप तक सही वक्त रहते सही जानकारी पहुंचे, ताकि आप अपनी तैयारी को एक बेहतरीन धार दे सकें। अगर मैं जानकारी होने पर, बातचीत होने पर और जो जानकारी मिलती है उसके उपरांत आपको बताता हूं कि ये होने वाला है या वो नहीं होने वाला है या ऐसा हो सकता है, वो मैं नहीं कह रहा हूं। वो ऐसा चीजें जो जानकारी प्राप्त हुई है उसके मद्देनजर आपको कह रहा हूं। और आज मैं कुछ और बातें जो उनसे जो मेरी बातचीत हुई है और उन्होंने मुझे क्या-क्या रास्ते बताए, समझाए, जो कि स्वयं इस विभाग में काम करते हैं, उन्होंने मुझे क्या-क्या रास्ते बताए वो मैं आपसे साझा करूंगा, ताकि मेरे जैसे व्यक्तियों का भी रोल खत्म हो जाए। यहां पर आप हम पे निर्भर ही ना हो। आज जब मैंने कुछ दिन उपरांत आपसे एक बात साझा करी कि आप लोग ये तैयारी भी शुरू कर दें, दौड़ की तैयारी भी शुरू कर दें, तो बच्चों की प्रतिक्रिया भी और साथ ही साथ वे लोग जिनका इस पूरे समीकरण से व्यापारिक इंटरेस्ट है, हर जगह अनवांटेड मिर्ची लग गई। आप देखिए, समझिए, कोई भी व्यक्ति क्यों चाहेगा कि उसका व्यापार खराब हो, खत्म हो, और ऐसे चीज में वो कई बार सच को छुपा जाते हैं। कई लोगों ने, मैंने कई लोगों को सुना, कोई आ, अपने आ, चैनल को बढ़ावा देने के लिए मेरी क्लिपिंग को इस्तेमाल कर रहा है, कोई आके कह रहा है कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं है, ऐसा कभी हो नहीं सकता। आप ये समझिए, तो मुझे ये बता दिया जाए कि ऐसा कब हुआ है कि भर्ती परीक्षा एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार चार बार निरस्त हो रही हो, और जिसमें कोविड का रीजन दिया जा रहा है जबकि बाकी परीक्षाएं हो रही हैं। तो ऐसा नहीं हुआ, ये बेमानी है, पहली बात। दूसरी बात, एक और सीनियर अधिकारी कहते हैं कि रेट्रोस्पेक्टिव जो चीजें, जो भूतकाल में जो चीजें जिस टर्म्स एंड कंडीशन पे हुई हैं, उन टर्म्स एंड कंडीशन को हम बदल नहीं सकते भविष्य में भी। बिल्कुल सही बात है, I totally agree with that कि जिस टर्म्स एंड कंडीशन पे, अगर हम आपकी टर्म्स एंड कंडीशन की बात करते हैं तो जो आपके रिक्रूटमेंट का एडवर्टीजमेंट था उसमें जो टर्म्स एंड कंडीशन थी, अब जो एग्जाम होता है या आपकी भर्ती होती है तो वो टर्म्स एंड कंडीशन ही लागू रहेंगी। लेकिन फिर भी यदि नेशनल इंटरेस्ट की बात यदि करते हुए उस एग्जाम का निरस्तीकरण भी होता है तो ये एक लिटिगेशन का मामला तो होगा, आप लोग स्वतंत्र होंगे कोर्ट में जाने के लिए इस बात को लेके, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, ये बात बिल्कुल बेमानी है। पहली बात तो आज तमाम लोग वो चाहते हैं कि भैया हम कहते रहे, गाजर लटकाते रहे, एग्जाम एक महीने नहीं एक महीने बाद होगा, दो महीने बाद होगा, गाजर लटकती रहे और उनका जो एडमिशन है वो आते रहे, लोग उनके पास आते रहे, उनकी उनकी सुर्खियां आ, से उनको बेनिफिट होता रहे, उनका चैनल जो है वो सुर्खियां बटोरता रहे और सच से दुनिया को दूर कर दो। आज मेरे लिए भी तो बड़ा आसान है ये कहना कि मेरे प्यारे बच्चों मेरी बातचीत हुई है, एग्जाम अब दिसंबर में ना होके जनवरी में होगा, तो आपके पास दो महीने का वक्त है, अपनी तैयारी कीजिए और शौर्य भारत में आपका स्वागत है, मैं कह सकता हूं ना। लेकिन दस वर्षों से इतिहास गवाह है, मेरे मेरे छात्र इस बात का गवाह है कि मैंने कभी भी जब स्टूडेंट हित की बात होती है कभी भी व्यापारिक दृष्टिकोण नहीं देखा। इसीलिए हम वो इंस्टीट्यूट हैं जो कि एक बार फी लेके बच्चे को तब तक तैयारी कराते हैं जब तक कि उसका चयन नहीं हो जाता। खैर इस बात को साइड में रखते हैं, इंपॉर्टेंट क्या है वो बात करते हैं, बात क्या हुई वो बात करते हैं। तो कड़वा सच, और आप लोग जिसका कमजोर दिल है, क्योंकि मुझे नहीं सुनना कि सर हाय सर मेरा तो दिल बैठा गया, आपने जब बोल दिया तो क्या होगा क्या नहीं होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, तो दिल तो आपका वैसे ही बैठ जाना चाहिए। एग्जाम हुआ क्या? तो जो बातचीत है पॉइंट नंबर वन, और हमें क्या करना है वो है पॉइंट नंबर टू। मैं आपको, और वो आपको ही करना है। आप सोचें कि अतुल कुलश्रेष्ठ आगे करेगा ये सारी चीजें, कैप्टन अतुल सर करेंगे, मैं आपका रहनुमा बन सकता हूं। आपको, आप मुझसे शत प्रतिशत ईमानदारी की, एक फौजी हूं, शत प्रतिशत ईमानदारी की उम्मीद रख के मैं आपको लीड कर सकता हूं। आप मुझसे हंड्रेड परसेंट ईमानदारी की उम्मीद रख सकते हैं, मैं आपको निराश नहीं करूंगा। लेकिन मैं कतई वो व्यक्ति नहीं हूं जो कि सामने जो चीज देख रही है, जो चीज पता है वो छात्रों को नहीं पता, क्योंकि यदि मैं आपको अंधकार में रखता हूं तो मैं कर्तव्य परायणता से दूर भाग रहा हूं जो कि मेरे जमीर में नहीं है। मेरे प्यारे बच्चों, यह बात बिल्कुल क्लियर है कि अभी जो जितनी भी एआरओस के द्वारा जो होने वाली भर्तियों के जो एग्जाम्स हैं उस पर रोक लगी हुई है, क्योंकि कुछ पॉलिसी मैटर्स पे डिस्कशन चल रहा है और वो पॉलिसी मैटर्स जो हैं, कई क्या भर्तियों का नया प्रारूप होगा, क्या क्या चीजें होंगी, क्या टर्म्स एंड कंडीशन होगी, वो फॉर्मुलाइज नहीं हुआ है, वो फाइनल नहीं हुआ है। और जब तक वो फाइनल नहीं होता, उसका प्रारूप नहीं बनता, तब तक ये एग्जाम होंगे या नहीं होंगे इसकी क्लैरिटी किसी को नहीं। पहली बात, जब मैंने कैटेगोरिकली पूछा कि क्या, जबकि मुझे पता था कि ये चीज पहले मेरे पास बातचीत में आ चुकी थी, लेकिन फिर भी मैंने इस बात को और पूछा उनसे खोद के कि क्या ये भर्ती निरस्त हो सकती है, तो मुझे जवाब यही मिला कि 50-50% चांसेस हैं। तब मैंने काउंटर क्वेश्चन उनके साथ किया कि भाई पुरानी टर्म्स एंड कंडीशन तो थी, अब जब पुरानी टर्म्स एंड कंडीशन पे आपने एडवर्टाइज कर दिया, भर्तियों के आवेदन मंगा लिए, लड़कों ने तैयारी कर ली, आधा एग्जाम हो चुका है और ऐसा कभी हुआ भी नहीं है, तो कैसे होगा? तो बोलते हैं उस कंडीशन में मान लो यदि हुआ भी तो बहुत ही लिमिटेड वैकेंसी पे परीक्षा होगी यदि नए प्रारूप में। देखिए ये सारी बातें यदि यदि पे हैं, क्योंकि सब लोग, वो आला अधिकारी जो कि इस पूरी ऑर्गेनाइजेशन में इस रिक्रूटमेंट को देख रहे हैं, उनको भी क्लैरिटी नहीं है। पहली बात, वो भी अनुमान लगा रहे हैं, उनका कहना यह है यदि ऐसा हुआ तो मान लीजिए जो नए टर्म्स एंड कंडीशंस हैं वो फाइनेंशियली बेनिफिशियल्स होती हैं, फाइनेंशियली बेनिफिशियल हैं गवर्नमेंट ऑफ INDIA के लिए, तो ऐसी स्थिति में और पुराने और पुरानी भर्ती जो निकाली थी वो पूरी करने इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नहीं तो लिटिगेशन के मामले पड़ेंगे, कई जगह जाके लोग केस करेंगे, तो बहुत ही लिमिटेड वैकेंसीज के ऊपर वो भर्ती कराई जा सकती है। तो एक प्रकार से वैकेंसीज को, जो करंट में जो वैकेंसीज है उनको रिस्ट्रिक्ट करके थोड़ी वैकेंसी यहां देके आगे आने वाली जो फायदेमंद जो है, जो सरकारी रूप से जो फायदेमंद है, वहां पर वो सारी वैकेंसी शिफ्ट कर सकते हैं। ऐसा तो होता है। तो कैंसिल होना या फिर नहीं होना 50-50% चांस है, सीधी सी बात, राइट। कोई इसको कैसे लेता है, मेरा कोई फायदा नहीं है ना इसमें, मैं तो आपके हित के लिए बात कर रहा हूं कि अल्टीमेटली हम करें क्या। और मैं आज आपको आके सीधे ही एक उपाय बता दूं कि बेटा आप ये काम करो, तो आप उसका कारण तो मुझसे जानना चाहोगे कि नहीं चाहोगे। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये जो मेरी बातचीत हुई है ये एक ठोस कारण है कि आज आप सबको जागना होगा, अंधेरे में नहीं रहना होगा। उस दिन भी मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको कि आप यदि कबूतर की तरह आंख बंद करके यह सोचोगे कि शिकार करने आई हुई बिल्ली चली गई है, तो आप सच में अंधेरे में हैं, सच में आप सो रहे हैं। और यदि आपको वाकई में अपने लिए न्याय चाहिए, मैं कौन होता हूं आपको न्याय दिलाने वाला, या कोई और कौन होता है आपको न्याय दिलाने वाला? इस दुनिया में ज्यादातर लोग तमाशबीन हैं, वो दूसरों की बर्बादी पे तमाशा देख के ताली बजाने वाले लोग हैं, यहां पर अपने चैनल को सुर्खियां बटोरने वाले लोग हैं। कभी भी आपने यदि मेरे वीडियो में देखा हो कि मैं बोलता हूंगा कि आप इसको सब्सक्राइब करो, कभी बोला मैंने आज तक? मेरी बला से। जिसको सही जानकारी लेनी होगी वो इस वीडियो को देखेगा, नहीं लेनी होगी दुनिया में सब्सक्रिप्शन के लिए भीख मांगने वाले तमाम लोग हैं, हमें जरूरत नहीं है। हम अपने स्टूडेंट के साथ सच्चाई से हैं और जब मैं सच्चाई से खड़ा रहूंगा तो स्टूडेंट मेरा मेरे साथ खड़ा रहेगा, बात खत्म हो गई। अब आपको क्या करना है यह समझ लीजिए आप। हकीकत, आज की डेट की हकीकत तो यह बिल्कुल है कि एग्जाम तो नहीं हो रहा, एग्जाम्स की डेट्स का भी नहीं पता हुआ है, और एग्जाम क्या कोविड की वजह से कैंसिल है या कोई और रीजन है वो भी पता होना चाहिए। तो यहां पर उस अधिकारी से, और वो अधिकारी वर्तमान में सेवा में है, वर्तमान में सेवा में है, तकरीबन 24 से 25 साल उनकी नौकरी हो चुकी है और वो एक तजुर्बेदार अधिकारी हैं और कर्नल रैंक के अधिकारी हैं, राइट। सो यहां पर आप एक बात समझिए कि आपको अब अपना हक जो है उसकी ठोस जानकारी तो मिले। कैंसिल होना समझ में आ गया, एग्जाम कैंसिल हो गया, तमाम बार होते हैं, कई सारे एग्जाम्स कैंसिल होते हैं, लेकिन उसके पीछे रीजन क्या है, अथॉरिटी क्या है। तो यहां पर जब मेरी बातचीत विस्तृत हुई तो मैंने उनसे पूछा, भाई हमें रास्ता तो बताइए, आप सेवा में हैं, आप इस वक्त काम कर रहे हैं, मैं मानता हूं आप खुल के नहीं आ सकते, आप बोल नहीं सकते, लेकिन हम में इतना करेज है कि हम अपने छात्रों को गाइड कर सकते हैं। और आज जब पूरे देश भर के छात्र शौर्य भारत से पढ़ रहे हैं तो मेरा यह फर्ज बनता है कि मैं आपको सही दिशा निर्देश दूं। और जहां तक देश हित की बात है तो मैं बदली भांति समझता हूं कि हर देश, हर राष्ट्र जो है वहां के नागरिकों से बनता है और वहां के लोगों का जो हित है, वहां के नागरिकों का जो हित है, वही राष्ट्रहित होता है। और आज जब मेरे देश के नौजवान विद्यार्थी जो देश की सेवा करने के लिए सेना में जाने के लिए तत्पर हैं, तो यदि उनके हित की कोई बात है तो वो यकीनन राष्ट्रहित है। आज उन्होंने मुझे बताया, जब मैंने उनसे पूछा, एक प्रशिक्षु के रूप में मैंने उनसे पूछा, तो आप ही बताइए सर कि हमको, हमारे स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए। तो उन्होंने सीधा जवाब दिया मुझे कि आपको संविधान ने राइट टू इंफॉर्मेशन, आरटीआई, जो आरटीआई एक्ट है, जो फंडामेंटल राइट है आपका आर्टिकल 19 के तहत, हर नागरिक के पास, भारत के हर नागरिक के पास वो एक हथियार है जिससे कि वो किसी भी गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से, विभाग से इंफॉर्मेशन ले सकता है।
मात्र दस रुपए में। आपको जरूरत ही नहीं है अतुल कुलश्रेष्ठ की, आपको जरूरत ही नहीं है किसी भी YouTube पे जाकर किसी चैनल को देखकर खबरें सुनने की, आपको आवश्यकता ही नहीं है। आप केवल दस रुपए खर्च करके वो सारी जानकारी ले सकते हैं जिसके लिए आप दर दर भटक रहे हैं, जिसके लिए आप इधर उधर पूछ रहे हैं। और यहां पर ध्यान रहे, यहां पर ध्यान रहे, मैंने बड़ी स्टडी करी जब उन्होंने मुझे बताया इसके बाद, ये 30 दिन के अंदर अंदर एक पब्लिक इंफॉर्मेशन अधिकारी का यह फर्ज होता है कि वो आरटीआई पर आपको जवाब दे। एक राइट टू इंफॉर्मेशन जो आरटीआई है, आप बाय हैंड भी दे सकते हैं, ऑफलाइन तरीका भी है और उसका ऑनलाइन तरीका भी है। और आप YouTube पे डालें कि आरटीआई कैसे दाखिल करते हैं, आरटीआई कैसे देते हैं, तमाम सारे वीडियोस मिल जाएंगे। लेकिन फिलहाल मैं आपको आज बता देता हूं कि करना क्या है आपको, राइट। पहले क्या था कि 1923 के ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत कई सारे विभाग जो थे वो इंफॉर्मेशन देने से बच जाते थे, परंतु 2005 के जो आपका राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट है और जो अब 2020 में आपका फंडामेंटल राइट बन गया है, ये आपका मौलिक अधिकार है कि कोई भी सरकारी विभाग जो है वो आपको इंफॉर्मेशन देगा ही देगा। ऑनलाइन का भी मैं तरीका समझा दूंगा आपको, ऑफलाइन भी आप एक पन्ने में आप अपने संबंधित एआरओ एरिया रिक्रूटिंग ऑफिस में जाके एरिया रिक्रूट डायरेक्टर रिक्रूटिंग को आप पता लिखकर बाय पोस्ट दे सकते हैं, आप बाय हैंड जाके दे सकते हैं। और जब आप बाय हैंड दें तो रिसीविंग जरूर लें। और एक आर, अच्छा ये आरटीआई आप सोचें कि सर आप ही दाखिल कर दीजिए, मैं नहीं कर सकता, क्योंकि किसी भी आरटीआई के पीछे यदि कोई, अब लोग इंफॉर्मेशन देने से बचने के लिए कई सारे रास्ते ढूंढते हैं, तो वहां पर एक रास्ता ढूंढ लिया जाएगा, भाई ये व्यक्ति तो कैप्टन अतुल है, ये आज पूरे देश भर में शौर्य भारत ऐप के थ्रू या इनकी जो Shaurya Bharat Defence Academy है वहां बहुत सारे बच्चे तैयारी करते होंगे, तो इनका तो इंटरेस्ट है अपना, तो इनको इंफॉर्मेशन नहीं देंगे, वो उसको डिनाई कर सकते हैं। लेकिन आप, आप एक व्यथित पार्टी हैं, आप एक वो व्यक्ति हैं जो कि स्वयं में परेशान है और खुद एक प्रथम पक्ष है इस बात का। तो चूंकि आप प्रथम पक्ष हैं तो आप आरटीआई दे सकते हैं। अब यहां पर कई बच्चे डरते हैं, बोलते हैं अरे सर हम अपना, हम आरटीआई देंगे, हम अपना नाम लिखेंगे तो हमारा नाम तो वो अंकित कर लेगा और बाद में बोलेगा, फिर हमें बाद में देखेगा। ये तो ये बेमानी बातें हैं। आज मैं कैप्टन अतुल आपके सामने खड़ा हूं, मेडिक मेरा वीडियो देख लीजिएगा जाके, मेडिकल में किसी व्यक्ति ने मुझसे पैसे मांग लिए थे और मैंने केस कर दिया था वहीं पर आर्मी अथॉरिटीज के सामने। तो जब मैंने वहां पर विसिल ब्लो करी, मैंने केस किया, यह डिसाइड हुआ मेरा रीमेडिकल होगा, मेरा रीमेडिकल भी उन्होंने निरस्त कर दिया। मैंने चिट्ठी लिखी और मुझे एफएमसी पुणे में मेरा मेडिकल दोबारा किया गया, डिफेंस मिनिस्ट्री से मुझे चिट्ठी मिली। एक अधिकारी के पद के लिए मैं सीडीएस क्लियर करके जा रहा था, मन में कतई डर नहीं था। तो यदि आप डरेंगे तो फिर भगवान मालिक है, फिर ठीक है, जैसा पानी बह रहा है बहने दीजिए भैया। तो आरटीआई आपका हक है भैया, मौलिक अधिकार है आपका। संविधान आपको, भारत का संविधान जो सर्वोपरि है वो आपको वो अधिकार देता है, तो किस बात का डर? और आज यदि आप इतनी बात से डरोगे तो आप सेना में जा ही क्यों रहे हो? तो आरटीआई आप डालिए, दस रुपए की फीस लगती है इंडियन पोस्टल ऑर्डर से, आप दस रुपए जमा करा के एक आरटीआई दे सकते हैं। तीस दिन के अंदर आपको इंफॉर्मेशन मिलेगी, मिलेगी हार्ड कॉपी में मिलेगी। आपको दो सवाल पूछने हैं और बड़ा सिंपल, हमेशा जब भी आरटीआई लिखते हैं तो राम कहानी नहीं गाते, अपना रोना नहीं रोते कि मैं दुखी हूं, मैं परेशान हूं, मैं इतने दिनों से एग्जाम। सीधी सी बात है, मेरी भर्ती फलानी एआरओ के अंतर्गत होने वाली भर्ती जो कि इस माह में हुई थी, इसका परीक्षा स्थगित होती जा रही है, तो हमें कृपा बताने की कृपा करें। पॉइंट नंबर वन, किस अथॉरिटी या फिर नोटिस या फिर लेटर के अंतर्गत सेना मुख्यालय या फिर संबंधित कार्यालय, आप रिपीट कर करके देखते रहिएगा जो मैं शब्द बोल रहा हूं, सेना मुख्यालय का रिक्रूटिंग डायरेक्टरेट या संबंधित कार्यालय भर्ती परीक्षा को बार बार निरस्त कर पोस्टपोन किए जा रहा है, नंबर वन, यह आपका अधिकार है। दूसरा, यह जो भर्ती थी फला फला तारीख को जो भर्ती रैली आयोजित हुई थी, इसमें विभिन्न पदों की संख्या, वैकेंसीज क्या थी, यह भी पता होना चाहिए। नंबर तीन, इस रैली जो ये रैली हुई थी इसकी भर्ती परीक्षा पुनः कब हो, इसकी भर्ती परीक्षा कब होगी। आप इन तीन बिंदुओं में एक साथ भेज सकते हैं या फिर आप तीनों पर अलग अलग आरटीआई भी दस दस रुपए की फीस देकर भी आप कर सकते हैं। आपको सटीक इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और एक आरटीआई मैं भी दाखिल कर रहा हूं, मुझे भी उन्होंने गाइड किया जो बात मेरे दिमाग में नहीं थी। हर सरकारी विभाग का एक दायित्व होता है कि वो पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफिसर नियुक्त करे और पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफिसर की नियुक्ति तथा उसका नंबर अपनी वेबसाइट पर भी डाले। और दुर्भाग्य से सेना की वेबसाइट पर या किसी एयरफोर्स की वेबसाइट पर, नेवी की वेबसाइट पर यह पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफिसर के कोई डिटेल्स नहीं है, ना तो एआरओ में है। और यही कारण है ना, आप एआरओ एआरओ जाते हैं, एआरओ के गेट पे गेट बंद रखते हैं, आपको अंदर जाने की अनुमति नहीं है। एक गेट कीपर आपको जो गेट पे ड्यूटी दे रहा है संतरी, वो आपको वापस कर देता है, बोलता है जो भी है वो नोटिस देख लो। आपका हक है पर्सनल इंफॉर्मेशन ऑफिसर से मिलना और जो भी आपको जानकारी चाहिए वो लेना। और किसी भी सरकारी विभाग का यह फर्ज है कि इस नंबर को, जिससे जिस इस व्यक्ति से जब बात हो सके, इस नंबर को अपनी वेबसाइट पे डालना। तो ये, ये पीए, ये जो आरटीआई है ये मैं खुद दाखिल करूंगा, क्योंकि यहां पर मैं कर सकता हूं, ये चीज मैं कर सकता हूं। लेकिन चूंकि आपके एग्जाम से संबंधित जो आपको तिथियां चाहिए, चूंकि आप ही प्रथम पक्ष हैं, तो आप उसको जरूर करें। मैं आपको बताना चाहूंगा, और इसमें लिखें seeking information under RTI act 2005, जो आपका लिफाफा है उस पर लिखें आप आरटीआई एक्ट 2005 के अंतर्गत जानकारी हेतु, यह लिख के उस लिफाफे को आप दें। कड़वा सच है कि परीक्षाएं नहीं हो रही हैं, निराशा का वातावरण है, यहां पर आशा की किरण आपको स्वयं जलानी है, कोई नहीं आएगा। दुनिया तो यहां पर सच्चाई को नकारने बैठी हुई है। पता नहीं अभी कितने लोग मेरे इस, इस वीडियो के ऊपर वीडियो बना बना के भेजेंगे अभी, राइट। तो आप उनसे बोलिए सर, तो यहां पर सुर्खियां मत बटोरिए, आप हमें, आप चलिए ना हमारे आगे। अरे मैं तो खुद उनके पीछे चलने को तैयार हूं, राइट। मुझे कोई अगुवाई करने का शौक नहीं है। और मैं हमेशा से जब कोई चीज पुख्ता होती है, सुनिश्चित होती है, मैं संबंधित लोगों से बात कर लेता हूं, तब जाके मैं आपके हित को ध्यान में रखते हुए उस चीज को साझा करता हूं आपसे, राइट। मेरा, मेरा आपकी परीक्षा हो, आज अगर परीक्षा टाइम पे हो गई होती तो कसम परेड अगले दो तीन महीने में हो जाती। दूसरी बात, कई बच्चों के दिमाग में एक और चिंता है कि हम ओवर एज हो जाएंगे, जो एग्जाम दे चुके हैं वो चीज उनकी इंटैक्ट रहेगी। ये भी मेरी क्लैरिटी से बात हुई, मैंने पूछा उनसे, बोलते नहीं ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन सेना में आने वाले लेंथ ऑफ सर्विस कितनी बचेगी व्यक्ति की, अगर वो इस ज्यादा एज में घुसता है तो कितनी रेजिडुअल सर्विस बनेगी, इन सबके मद्देनजर कई सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। तो सारी बातें, तो वो बच्चे घबराए ना, परीक्षा यदि होगी तो आपकी एज पे कोई नुकसान आपको नहीं होगा। लेकिन जो बच्चे उस रैली में रह गए, अगली रैली का वेट कर रहे हैं और अगली रैली के चक्कर में अगर वो ओवर एज हो जाते हैं तो, तो वो है ही है, क्योंकि वो तो पार्टिसिपेट ही नहीं कर पाए, रैली हुई नहीं।
तो आप अपने हक की लड़ाई स्वयं लड़ें और इंफॉर्मेशन लें। यहां पर मैं आपको बता दूं, आरटीआई ऑनलाइन दस रुपए की फीस जमा करिए, आरटीआई डालिए, हिंदी इंग्लिश किसी भी भाषा में लिख सकते हैं, सिंपल है। RTI online dot G O V dot in जो वेबसाइट है वहां पर जाके आप सबमिट रिक्वेस्ट, यहां होम है, यहां जो अपना अशोक चिन्ह है, स्तंभ का चिन्ह जो है, इसके नीचे सबमिट रिक्वेस्ट है, यहां पर आप जाके अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हैं। ऑनलाइन आरटीआई रिक्वेस्ट फॉर्म आ जाएगा। यहां पर डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस आप चुन लीजिएगा, उसमें जैसे क्लिक करेंगे स्क्रॉल हो जाएगा, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस आप चुन लीजिएगा और आप अपनी पूरी डिटेल भरेंगे, दस रुपए की फीस जमा कराएंगे, आप वो कर सकते हैं। Online debit card, credit card और भी जो जितने भी यूपीआई के तरीके हैं उससे आप इसको कर सकते हैं और आप इसको सबमिट करेंगे। आपको इसमें आप अपना मेल आईडी वगैरह डालेंगे और आपको, हाँ, जब आप ऑनलाइन इस पे जाएंगे वेबसाइट पे तो आपको एक लॉगिन आईडी क्रिएट करना पड़ेगा, वो साइन अप करना पड़ेगा, वो आप कर सकते हैं। आप भली भांति इन चीजों को समझते हैं। अपनी मेरे इस वीडियो को दोबारा देख के आप जो मैंने बोला है आपको तीन बिंदुओं पे बात करनी है, वो आप जरूर देख लीजिएगा। उन्हीं पे जो भी भाषा में आप लिखना चाहें वो करिए। अपना रोना नहीं उसमें, अपने हम लोगों को किसी को नहीं करना है कि मैं इतने साल से परेशान हूं, दर दर ठोकरे खा रहा हूं, ये कर रहा हूं, वो कर रहा हूं, कुछ नहीं। सिंपल है। एग्जाम कब होगा, एग्जाम का जो निरस्त हो रहा है, जो बार बार पोस्टपोन हो रहा है, ये किस अथॉरिटी के अंदर संबंधित विभाग से जो लेटर मिला है उसकी कॉपी हमें दी जाए, राइट। ये सारी चीजें आप, और इसमें जो हमारे एग्जाम जो ये हुआ था, दौड़ जो हुई थी, इसमें भर्तियों की संख्या, विभिन्न विभिन्न पदों की संख्याएं कितनी थी आपको पता होना चाहिए, राइट। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, आप ये करें, जिस किसी को भी इससे संबंधित और जानकारी चाहिए आप अपना फोन नंबर कमेंट बॉक्स में छोड़ सकते हैं। मेरी टीम आपके हित के लिए आपसे बात करेगी और जो भी हमसे बन पड़ेगा हम आपको इसमें मदद करेंगे। हमारा केवल एक ही उद्देश्य है कि आपकी परीक्षा हो, समय पे हो और आप अपने उज्जवल भविष्य की तरफ आगे बढ़ें। हम यही चाहते हैं कि जो व्यक्ति, जो स्टूडेंट देश का सैनिक बनना चाहता है, army, air force, navy, paramilitary forces, police services को शौर्य भारत एक अडिग स्तंभ की तरह उनके साथ हमेशा खड़ा रहे। मैं कैप्टन अतुल आपको एक चीज दोबारा कहता हूं कि इस वीडियो में जो भी मैंने बोला है वो शत प्रतिशत सत्य है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांसेस हैं कि ये चीजें कैंसिल हो जाएं और अगर हो भी तो वैकेंसी कर्टेल होने की पूरी चांसेस हैं। तो इसीलिए आप लोग किसी कैप्टन अतुल के झांसे में ना आइए, उसकी ना सुनिए, आप किसी और की ना सुनिए, आप सीधे सीधे विभाग से ये जानकारी मांगिए। रही बात मेरी, मैं अपने आंदोलन को पिछले पंद्रह दिन से, मैं चूंकि आ, कुछ अपने हेल्थ रीजन की वजह से एडमिट था और वहीं से मैंने वीडियो बना के भेजा था। मैं अपना ट्रीटमेंट करा रहा था। अब मैं वापस आ गया हूं काम पे, आज ही मैंने ज्वाइन किया है और मैं अब इस मुहिम को जारी रखूंगा। मैं गांव-गांव आके आप सभी से मिलूंगा, आप लोगों को प्रेरित करूंगा ताकि आप लोग अपने हक को स्वयं में लड़ना सीखें। और मैं इतना जानता हूं कि इस देश के नौजवानों के हित में ही राष्ट्रहित है, देश हित है और कोई भी सरकार आपके हितों की अनदेखी नहीं कर सकती। इस वीडियो में मेरा तमाम उन अधिकारियों से, इस वीडियो के माध्यम से मेरा उन तमाम अधिकारियों से, सरकार के हुक्मरानों से, प्रधानमंत्री महोदय से, रक्षा मंत्री महोदय से हाथ जोड़ के निवेदन है कि जो ये देश के नौजवान छात्र हैं, जो सेना में जाकर इस मातृभूमि की रक्षा करने हेतु सबसे बड़े से बड़ा बलिदान देने को आतुर हैं, उनकी पुकार को सुने, उनकी परीक्षा कराएं और उनको एक फेयर चांस दें ताकि वो इस देश की गौरवमयी सेना का हिस्सा बनकर इस देश की सेवा करें। अंततः मैं आपसे यही कहूंगा मेरे प्यारे विद्यार्थियों, शौर्य भारत हमेशा की तरह सच्चाई के स्तंभ की लौ को प्रज्वलित करता रहेगा और आपके साथ कैप्टन अतुल हमेशा खड़ा रहेगा। आप लोगों का भविष्य उज्जवल हो, यही मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। जय हिंद।